Hare Krishna guys, hope you all are doing well. तो बहुत दिनों से मैं अपने चैनल पे रिपीटेडली हेयर के वीडियोस डाल रही थी, तो मैंने सोचा कि चलो बहुत दिनों के बाद अगेन अपने चैनल पे मेकअप की ट्यूटोरियल डालते हैं। ये एक मैंने नॉर्मल सी indo western bridal look create किया है। आई होप कि इस वीडियो से आप लोगों को कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले skin care is very important. इसके लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मिसेलर वाटर गार्नियर का। और इससे क्या होता है, डस्ट, पोल्यूशन और जो भी वाटरप्रूफ मेकअप अगर आपके क्लाइंट ने यूज़ किया है तो वो भी निकल जाता है। जैसे कि पता है कि अगर डस्ट एंड पोल्यूशन थोड़ा सा भी फेस पे रह जाएंगे और उसके ऊपर मेकअप, तो आपको पता है कि स्किन का हालत क्या होगा।
नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सीरम गुड वाइब्स का, क्योंकि ठंड का मौसम है और सीरम लगाना ज़रूरी है।
देन उसके ऊपर और थोड़ा सा हाइड्रेशन देने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र। और जब भी आप मेकअप करो तो आप अपने क्लाइंट के स्किन टाइप के हिसाब से मेकअप करो। और मेरी यहाँ पे जो क्लाइंट है इनका स्किन थोड़ा सा नॉर्मल था और नॉर्मल स्किन पे काम करना बहुत ज़्यादा इजी होता है।
और हर प्रोडक्ट एप्लीकेशन के वक्त अगर आप एक मिनट का गैप रख सकते हो तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। इससे क्या होता है कि आपका स्किन केयर बहुत अच्छे से हो जाता है। उसके बाद अभी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ प्राइमर कलर बार का।
नेक्स्ट मैं यहाँ पे फॉरएवर 52 की setting spray यूज़ कर रही हूँ। पहला इसे यूज़ करने का रीज़न ये है कि इससे क्या होता है कि एक हाइड्रेशन मिलता है। ये बहुत ही अच्छा setting spray एक ग्लो प्रोवाइड करता है। उसके बाद जो भी बेस अपने प्रोडक्ट्स, जो भी मॉइस्चराइज़र वगैरह जो सब आपने लगाए हैं, वो क्या करता है, वो एक फिक्स हो जाता है और आपका जो मेकअप है वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता है। अभी मैं यहाँ पे कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कंसीलर बाद में यूज़ करें या पहले यूज़ करें। कंसील कंसीलर एक्चुअली कंसील करने का काम करता है, तो जो भी आपका अनइवननेस है, जो भी प्रॉब्लम एरिया है उसे कवर करने का काम करता है। लेकिन यहाँ पे शेड मैटर करता है, आप किस शेड का प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो। तो जो भी उनका स्किन टोन है उसी स्किन टोन के हिसाब से ही आपको प्रोडक्ट यूज़ करना है, एग्जैक्ट उनके स्किन टोन का या फिर उनके स्किन टोन से थोड़ा सा डार्कर कलर का प्रोडक्ट ले सकते हो। जैसे देख सकते हो कंसीलर लगाने के बाद उनका स्किन जो है बिल्कुल इवन हो गया है और मैंने उनके एग्जैक्ट स्किन टोन का प्रोडक्ट यूज़ किया है। यहाँ पे प्रोडक्ट को आपको बहुत ही हल्के हाथों से ब्लेंड करना है, वरना प्रोडक्ट जो है वो ब्लेंडर में आ जाएंगे, तो इस वजह से आपको प्रेशर नहीं देना है। और ठंड का मौसम है तो आपको प्रोडक्ट कम यूज़ करना है, वरना मेकअप जो है लास्ट में वो केकी होने लगता है। नेक्स्ट अभी हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं फाउंडेशन। फाउंडेशन के साथ मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इल्यूमिनेटर यूज़ किया है क्योंकि मुझे पर्सनली थोड़ा सा ग्लोई मेकअप करना पसंद है। देन हमें फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड करना है। फाउंडेशन ब्लेंड हो जाने के बाद अभी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कंसीलर फॉर फेस हाईलाइटिंग। यहाँ पे हम थोड़ा सा लाइटर वाला शेड यूज़ करेंगे तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। जो कंसीलर फाउंडेशन पहले यूज़ करते हैं वो डार्कर शेड का होता है और फाउंडेशन के बाद जो कंसीलर हम यूज़ करते हैं वो थोड़ा सा लाइटर कलर का होता है। वो करेक्शन के लिए होता है और ये फेस हाईलाइटिंग के लिए होता है।
अभी मैं यहाँ पे फेस कंटोर कर रही हूँ और पाउडर सेटिंग से पहले मैं यहाँ पे कंटोर कर रही हूँ क्योंकि
ठंड का मौसम है और पाउडर का ज़्यादा नीड नहीं है यहाँ पे। उसके बाद ब्लश, मुझे ब्लश लगाना पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। कंटोर के ऊपर वाले पार्ट पे हम ब्लश लगाते हैं।
हैं।
देन लास्ट में मैं यहाँ पे फुल फेस को सेट कर रही हूँ with the help of powder. मैं यहाँ पे रिकॉर्ड का पाउडर यूज़ कर रही हूँ। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं आई मेकअप की तरफ। सबसे पहले आपको कंसीलर यूज़ करना है। मैंने यहाँ पे क्रायोलान का बेस यूज़ किया है। आईज़ पे कंसीलर या फिर बेस जो भी आपने लगाए हैं उसे अच्छे से ब्लेंड करने के बाद आपको पाउडर से उसे सेट करना होता है। आई मेकअप को मैंने सिंपल रखा है और मेरा सिग्नेचर आई मेकअप है स्मोकी आई। मुझे स्मोकी आई करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और मेरे पास जब भी टाइम नहीं होता तो मैं ज़्यादातर स्मोकी आई करती हूँ। तो पहले मैंने यहाँ पे ऑरेंज कलर का आई शेडो यूज़ किया है फुल आईलिड पे। देन आउटर कॉर्नर पे मैंने यहाँ पे मेरून कलर का आई शेडो यूज़ किया है और आई मेकअप में सबसे बड़ा की होता है ब्लेंडिंग, तो आपको ब्लेंडिंग अच्छे से करना है। मेकअप का सबसे बड़ा की आप कह सकते हो ब्लेंडिंग, इसीलिए मेकअप में ज़्यादा टाइम लगते हैं। सब कहते हैं कि इतना टाइम क्यों लगता है, क्योंकि ब्लेंडिंग करना होता है, वरना मेकअप जो है बहुत पैची लगने लगता है, आई शेडो में एक हार्श लाइन दिखने लगता है, तो वो अच्छा नहीं लगता। तो देन सेंटर पे मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर का ग्लिटर यूज़ किया है। I know blending में थोड़ा सा टाइम लगता है, बट फिर भी पेशेंस लेकर आप ब्लेंडिंग करो और कम टाइम में कैसे आप अच्छे से ब्लेंड कर सकते हो वो टेक्निक आप सीखते हो प्रैक्टिस से। तो प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा मैटर करता है गाइस। देन मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ आईलाइनर और मैंने यहाँ पे जेल आईलाइनर यूज़ किया है। आज मैं थोड़ा सा विंग्ड आईलाइनर क्रिएट करने वाली हूँ। ज़्यादातर आप कह सकते हो ये एक आईलाइनर लुक है। आई मेकअप ख़त्म हो जाने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि इस मेकअप में कुछ कमी है, तो मुझे याद आया कि मैंने आईब्रो नहीं बनाई है और लास्ट में मैं यहाँ पे आईब्रो ड्रॉ कर रही हूँ। फॉल्स लैशेस मैंने ऑफ कैमरा यूज़ किया है एंड लुक को कंप्लीट करते हैं लिपस्टिक से। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा न्यूड पिंक कलर का लिपस्टिक यूज़ किया है। एंड में मैंने यहाँ पे निक्स का setting spray यूज़ किया है और ये है फाइनल लुक। और अगर आप लोगों को ये वाला वीडियो अच्छा लगा है then please do like share and subscribe to my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thank you so much. Bye.